तो दोस्तों realme की तरफ से नए smartphones इंडिया में लॉन्च हो चुके हैं। यहाँ पर है मेरे पास realme GT Master Edition। कुछ वक्त पहले हमने realme GT को अनबॉक्स किया था, इसका लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। यहाँ पर realme GT Master Edition है और इस वीडियो के अंदर मैं इसे करने वाला हूँ अनबॉक्स। आपको इसके बॉक्स कंटेंट्स दिखाऊंगा, इसके फीचर्स के बारे में बताऊंगा, स्पेक्स के बारे में बताऊंगा, फ़ोन कैसा है वो बताऊंगा और इसका एक क्विक ओवरव्यू दूंगा। तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर दे देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन दबाना ना भूले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं realme GT Master Edition के अनबॉक्सिंग से। अनबॉक्स करने से पहले मैं आपको दिखा दूं बॉक्स के ऊपर क्या क्या मेंशन किया है। यहाँ पर 5G mention किया है, तो ये 5G phone है। बैक साइड पर आपको मैं कुछ हाईलाइट्स दिखा देता हूँ इस फ़ोन की। Snapdragon 778 5G processor है, ये ऑक्टा कोर CPU है। 120 Hz का सुपर AMOLED display इसमें दिया गया है जो सैमसंग की तरफ से है। 65 वाट्स का सुपर डार्ट चार्जिंग इसमें है। सुपर स्लिम डिज़ाइन और लाइट वेट डिज़ाइन इसमें मिल जाती है। मास्टर डिज़ाइन इसको बोलते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इस फ़ोन को। उससे पहले मैं आपको दिखा दूं, ये कॉस्मोस ब्लैक वेरिएंट है और ये 8 GB RAM और 256 GB का वेरिएंट है मेरे पास। तो सबसे पहले इसे ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या मिल जाता है। तो इस तरफ क्विक गाइड है, यूज़र गाइड दी गई है, सेफ्टी गाइड, सब चीज़ें हैं। इस तरफ realme GT Master Edition दिया गया है, इसको हम आगे देखते हैं जल्दी से। यहाँ पर आपको एक टाइप सी USB cable मिल जाएगा। ये टाइप सी USB cable है जो फास्ट चार्जिंग केबल मिल जाता है इस फ़ोन के साथ। सुपर डार्ट चार्जिंग ये सपोर्ट करेगा केबल, फास्ट चार्जिंग केबल है। उसके अलावा यहाँ पर एक केस दिया गया है, काफ़ी स्लीक सा केस है, बहुत ही बढ़िया इसका फिनिशिंग है, सॉफ्ट फिनिशिंग है और मैट फिनिश दिया गया है, फ्लेक्सिबल केस है। उसके अलावा यहाँ पर आपको सुपर डार्ट चार्जर मिल जाता है। इसकी रेटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी जो रेटिंग यहाँ पर दी गई है वो है 10 वोल्ट और 6.5 एम्पियर। ये 65 वाट का सुपर फास्ट चार्जर दिया गया है इस बॉक्स में। यहाँ पर आपको ईयरफोन्स नहीं मिलते हैं, ये सिर्फ सिम ट्रे इजेक्टर आपको मिल जाता है इस बॉक्स के अंदर। ईयरफोन्स नहीं आते हैं। आपको USB cable मिलता है, चार्जर मिलता है और एक केस मिल जाएगा। तो चलिए फ़ोन देख लेते हैं अब फ़ोन कैसा है। फ़ोन यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। कुछ इस तरह का फ़ोन है। फ़ोन की डिज़ाइन है अब देख लेते हैं। चलिए बात कर लेते हैं इस फ़ोन की डिज़ाइन के बारे में। बात कर लेते हैं realme GT Master Edition के डिज़ाइन की। तो इसके बैक साइड पर आपको ग्लॉसी फिनिश सरफेस मिलता है, रिफ्लेक्टिव सरफेस है, आप देख सकते हैं काफ़ी रिफ्लेक्टिव सरफेस है और पैटर्न्स नज़र आ रहे हैं। काफ़ी लाइट वेट डिज़ाइन है, लाइट वेट और स्लिम डिज़ाइन है इस फ़ोन का। 174 ग्राम्स का इस फ़ोन का वेट है। कैमरा बल्ब भी बहुत ही छोटा सा है, स्लिम फ़ोन है ये, बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है। टेपर्ड एजेस यहाँ पर दी गई है जैसा कि आप देख सकते हैं।
फ़ोन के बॉटम साइड पर आपको टाइप सी USB port मिल जाता है, लाउड स्पीकर दिया है, माइक्रोफोन दिया है और एक 3.5 mm का जैक दिया है। टॉप साइड पर आपको एक और माइक्रोफोन मिल जाता है। लेफ्ट साइड पर आपको दो वॉल्यूम कंट्रोल मिल जाता है, सेपरेट कीज है दोनों। और यहाँ पर आपको सिम ट्रे मिल जाती है। जो सिम ट्रे मिलती है उसमें आप ड्यूअल सिम लगा सकते हैं, dual 5G SIM, dual stand by support करता है ये फ़ोन। लेकिन यहाँ पर जो ड्यूअल सिम स्लॉट है उसमें माइक्रो SD card का स्लॉट नहीं मिलेगा, आप माइक्रो SD card expansion नहीं कर पाएंगे। राइट साइड पर आपको एक पावर बटन मिलता है और जो फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है वो स्क्रीन के अंदर दिया है। इन स्क्रीन फिंगरप्रिंट स्कैनर इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है। और यहाँ पर आपको इन स्क्रीन कैमरा मिल जाता है, फ्रंट कैमरा। ये सेल्फी कैमरा जो है वो 32 मेगापिक्सल का है। सोनी IMX615 sensor इसमें मिलता है। और बैक साइड पर आपको ट्रिपल कैमराज मिल जाता है। ट्रिपल कैमराज जो है वो उसमें है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जो प्राइमरी कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल है। उसके साथ यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया गया है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा इसमें दिया गया है। इसके डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर जो डिस्प्ले आपको मिलता है वो 6.43 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें दिया गया है और फुल HD plus resolution है। बहुत ही बढ़िया सा डिस्प्ले है, ब्राइट डिस्प्ले है, क्रिस्प डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाता है। मैं आपको बता दूं ये डिस्प्ले जो है वो सैमसंग की तरफ से है। ये एक फ्लैगशिप ग्रेड डिस्प्ले है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी लग रही है इसके डिस्प्ले की। कैमरा ऐप की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको इस तरह का कैमरा इंटरफेस मिल जाता है। यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड दिया है, 64 MP का मोड है। मोड के अंदर जाएंगे तो आपको कुछ और मोड्स मिल जाएंगे। ये रहे वो modes. Dual view video mode है यहाँ पर, जिसमें एक साथ आप दो दो कैमरा चला पाएंगे। स्टारी मोड दिया गया है, स्ट्रीट मोड भी दिया है, ये एक नया फीचर है। अल्ट्रा मैक्रो भी है। उसके अलावा आपको और भी फीचर्स मिल जाता है। नाइट मोड के अंदर आपको प्रो मोड भी मिल जाता है, ये प्रो मोड अवेलेबल है नाइट मोड के अंदर। वीडियो कैपेबिलिटीज़ की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको जो वीडियो रिजोल्यूशन है वो 4K मिल जाता है, 4K recording मिल जाती है, लेकिन 30 FPS पे लॉक है ये, 60 FPS पे नहीं चलता। आपको 4K 30 FPS का वीडियो रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करेगा इस फ़ोन का कैमरा। कुछ कैमरा सैम्पल्स मैंने लिए हैं इस फ़ोन के कैमरा से ताकि मैं आपको दिखा सकूँ इस फ़ोन की कैमरा क्वालिटी कैसी है। तो ये रहे वो कैमरा सैम्पल्स। सॉफ्टवेयर की बात करें तो इस फ़ोन के अंदर आपको सॉफ्टवेयर जो मिलता है वो realme UI 2.0 है। यहाँ पर realme UI 2.0 मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा realme UI version 2.0 और ये Android 11 के ऊपर बेस्ड है। Android 11 जो है वो सिक्योरिटी पैच देता है जुलाई 5, 2021 का।
लेटेस्ट पैच है यहाँ पर और बाकी सारे स्पेक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। स्पेक्स के बारे में बात करें उससे पहले मैं आपको दिखा दूँ इसका इंटरफेस। कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलता है। ये realme UI 2.0 है। यहाँ पर जो realme UI है वो काफ़ी मिलता जुलता है बाकी सारे realme phone से। कुछ प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स दिए गए हैं, ये है वो सारे प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स। यहाँ पर जो ऐप्स आपको दिखाई दे रही है फ़ोन के अंदर पहले से इंस्टॉल्ड आते हैं। इसको आपको निकालना हो तो निकाल भी सकते हैं, आपको अगर नहीं पसंद, जैसे फेसबुक है, स्नैपचैट, अमेजॉन, नेटफ्लिक्स, ये सारे ऐप्स आप निकाल सकते हैं। दूसरे ऐप्स मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ ऐप्स यहाँ पर भी मिल जाते हैं। एक्स्ट्रा ऐप्स यहाँ पर दिए गए हैं, आपको अगर ऐप्स नहीं पसंद तो आप उसे निकाल दीजिए। बाकी इंटरफेस के अंदर मुझे कोई इशू नहीं आया, बहुत ही स्मूथ इंटरफेस है इसका। इनिशियल यूज़ के अंदर काफ़ी स्मूथ इंटरफेस है। इसमें 120 हर्ट्ज़ का जो डिस्प्ले आता है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, उससे स्मूथनेस आपको मिल जाती है। काफ़ी स्मूथ है इसका UI। बात करें इस फ़ोन के प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 778 octa core CPU मिलता है और ये flagship CPU है। साथ में आपको Adreno 642L GPU मिलता है गेमिंग के लिए। और यहाँ पर जो वेरिएंट्स आते हैं इस फ़ोन में वो 3 वेरिएंट्स आते हैं, 6 GB RAM 128 GB, 8 GB RAM 128 GB और 8 GB RAM 256 GB। जो मेरे पास है, यहाँ पर मेरे पास जो वेरिएंट है वो 256 GB वाला है। मैं आपको दिखा देता हूँ अबाउट में जाके, ये रहा 256 GB और रैम जो है वो 8 GB है। 6 GB और 8 GB RAM में ये फ़ोन अवेलेबल है। यहाँ पर आपको एक और चीज़ मैं दिखा दूँ, जो रैम इसमें दिए गए हैं वो एक नई टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं, रैम एक्सपांशन टेक्नोलॉजी। इसकी मदद से आप रैम को एक्सपांड कर पाएंगे। रैम एक्सपांड हो सकता है 5 GB तक, 2 से 5 GB तक आप रैम को एक्सपांड कर पाएंगे। यानी अगर इस फ़ोन के अंदर 8 GB RAM है तो आप इसको 2 GB select करते हैं तो ये 10 GB RAM हो जाएंगे, या फिर 5 GB RAM select करेंगे तो रैम जो है वो 5 GB extend हो जाएंगे, यानी 8 + 5 13 GB RAM इस फ़ोन में मिल सकता है। ये रैम एक्सपांशन कैसे काम करता है, ये स्टोरेज का एक पोर्शन ले लेता है, ये 5 GB का स्टोरेज का पोर्शन ले लेगा और उसे रैम की तरह यूज़ करेगा। तो ये एक बढ़िया सा फीचर इस फ़ोन के अंदर दिया गया है। बात कर लेते हैं इस फ़ोन के बैटरी साइज़ की, तो इस फ़ोन के अंदर जो बैटरी आपको मिल जाती है वो 4300 मिली एम्प आवर की है और ये फ़ोन जो है वो सपोर्ट करता है 65 वाट का fast charging, super dart charging ये फ़ोन सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में जो मुझे अच्छा लगा वो है इसका डिज़ाइन, काफ़ी स्लिम डिज़ाइन है इस फ़ोन का, लाइट वेट डिज़ाइन है, 174 ग्राम्स का ये फ़ोन है। उसके अलावा यहाँ पर इसका जो डिस्प्ले आता है वो काफ़ी नीट है, काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है, सुपर AMOLED display है 120 हर्ट्ज़ का। और यहाँ पर फास्ट चार्जिंग दिया है, 65 वाट्स का फास्ट चार्जिंग इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है, जो फ़ोन को काफ़ी तेज़ी से चार्ज कर देता है। फ़ोन आपको कैसा लगा मुझे बताइए कमेंट्स के अंदर। फ़ोन के बारे में आपको कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताइए। इस फ़ोन की जो प्राइसिंग है वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर दी है। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।